हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टु यूयर ओन चैनल आजूस्क्वड स्टुडेंट्स आज जो हमारा टॉपिक है इंजिनेरिंग राइंग का वह है वह है हाव टु राइट ट्रेकनिकल लैटर्स आज हम सीखेंगे टैकनिकल लैटर्स जो है हमारे अपर केस उनको कैसे लखते हैं, उनकी जो ratio है, उसको कैसे mundane किया जाएगा तो आईए start करते हैं, आज जो हमारा topic होगा, उसमें हम ratio यो use करेंगे वो होगे हमारी 7 ratio 4, 7 ratio 4 use करेंगे, 7 ratio 4 का meaning क्या है जो हमारा letter होगा, suppose हम A लिखेंगे, तो A की जो height होगी वो किसका multiple होगी? 7 का, येवाली जो height है, वो किसका multiple होगी? 7 का और जो इसकी width होगी W, वो किसका multiple होगी? 4 का, उके? इसकी height अगर आपको suppose 35 mm given होगी, जो आपका exam होगा, उसमें आपको height given होगी suppose the height is 35 mm तो आपको height given है और उसके साथ ratio given है 7 ratio 4 तो आप सबसे पहले क्या निकालोगी उस letter की width और उसके बाद letters को लिखोगे तो उसको कैसे निकालने है 7 over 4 is equals to height कितने 35 35 over w, w हमको निकालना है तो इसको आप w को कैसे निकालोगे 35 into 4 over 7, इसकी cutting कीजिए 7, 5 दा 35 और 5, 4 दा 20 mm means अगर आपकी height 35 mm होगी तो आपकी width कितनी होगी 20 mm, अगर आपको question में height ना given हो आपको width दे दी जाए 20 mm, तो आप क्या करोगे 7 by 4 ऐसा ही लिखोगे 35 की जगा आप क्या लिखे दोगे h लिखे दोगे और w की जगा क्या लिखे दोगे जो आपको width given थी 20, तो आप क्या कैसे करोगे 20 into 7 over 4 is equals to h, 5, 4 दा 20 7, 5 दा 35 mm, तो आपकी height कितनी आए जाएगी 35 तो आप इस method से height निकाल सकते हो और letter की width निकाल सकते हो जो exam में ratio आप से पूछी जाएगी जिस ratio में आपको letters लिखने होंगे वो 7 ratio 4 हो सकती है 5 ratio 4 हो सकती है इन दोनों में से कोई एक ratio आपको given होगी paper में तो आएए सबसे पहले start करेंगे A से यहाँ पर मैंने जो letters पहले लिखके उनको print करके रखा है उनके impressions यहाँ पर बनाए हुए तो सबसे पहले A A को कैसे लिखना है A में मैंने दो line mark किये हैं यहाँ पर एक आप ऐसे देख सकते हो उपर line है यहाँ से और एक इसके नीचे यहाँ से ऐसे जो horizontal lines है इन दोनों का जो difference था वो होगी height height हमारी को given थी 35 तो इन दोनों lines का जो difference है वो कितना रखा है 35 mm और हर एक letter की जो width रखी है इस box की यहाँ से यहाँ तक वो कितनी आई थी है हमारी 20 mm, तो width है 20 mm तो ऐसे पहले मैंने सारे box हमना लिए और उसके बाद उनके बीच मैं letters लिखूँगा, जो हमारे letters मैंने लिखे है जाँ पर वो है हमारे single stroke, vertical letters uppercase, single stroke का meaning जैसे आप A लिखोगे तो एक line लगाई means single stroke, अगर आप इसको ऐसे double गर्द होगे ऐसे triple गर्द होगे, यह double stroke triple stroke चला जाएगा और vertical means बिल्कुल सीधे हैं किसी angle पे नहीं बनाए और उसके बाद uppercase means capital letters तो यह हमारा total बनेगा single stroke vertical letters uppercase, सबसे पहले एक ऐसे लिखोगे जो आपका box है यहां से यहां तक उसका पहले आप center लगा लो center को नीचे वाले corner के साथ match करो ठीक, और इस corner को जो नीचे वाला corner था box का उसके साथ match करो ऐसे, और बीच में जो इसकी एकी line लगेगी वो कहां पे लगेगी one third के उपर जो आपकी height है उसके आपको equal three parts करने होंगे यहां से, जहां तक की चो height होगी उसके ऐसे मैंने three equal parts कर लिए जैसे total कितना था 35 35 के अगर मैं three equal parts करूँगा तो वो approximately 11 something और 12 something कुछ बन जाएंगे तो जो मेरा one third होगा नीचे से, नीचे से एक part है वहां पे मैं एक ऐसी line लगाऊंगो सीधे यह मेरा बन जाएगा A A में first stroke second stroke और बीच में third stroke नीचे से कितना gap था? one third total का means 35 का one third next B B में सबसे पहला stroke सीधी line और उसके बाद इस तरफ से आपने एक ratio को छोड़ना है एक unit को एक unit कितने के ब्राबर होगी? जैसे height कितनी थी? 35 35 को आप 7 से divide करो इसको जो divide करके आएगा वो आपकी क्या होगी? एक unit होगी अगर आपको height ना given होती width given होती तो width कितनी थी? 20 25 को आप 4 से divide करोगी इस 4 से इसको divide करके भी कितना आएगा? 5 आगा दोनों case में आपको same answer मिलेगा तो 5 mm इस case में आपकी क्या है? एक unit है तो इस तरफ से एक unit छोड़ देनी है आपने है और यहां से एक line लगाने है और जितनी line जहां पे लगाई है उतने ही line उपर यहां पे ठीक है? तो इस दोनों line लगाने के बाद इसको एक semi circle से आप match कर दोगे बीक आपका नीचे का portion बन जाएगा और उपर क्या करोगे? आप half तक लेके आओगे total था हमारे 12 12 को half 6 6 को उसके बाद ऐसे semi circle आप बना के match कर दोगे जो बीका नीचे वाला portion होगा वो आपकी इस line को touch करेगा box की line को और जो उपर होगा वो box को touch नहीं करेगा box से थोड़ा सा पीछे रहेगा जैसे आप देख सकते हो उपर भी चोटा है थोड़ा सा और नीचे वाला बी का portion थोड़ा सा बढ़ा है A, B, B के बाद C C को आप कैसे लिखोगे सबसे पहले ऐसे center mark कर लो ठीक है और उसके बाद एक center यहां पर और इसको ऐसे करवब बनाने की कोशिश करें नीचे तक आ जाएं एक line में आना है नीचे तक और इसको इस line के साथ match कर दो और नीचे इसके साथ match कर दो यह आपकी बन जाएगी C C कोई next D D में first first stroke और उसको ऐसे total 12 था 12 के हम half तक जाएंगे 6 तक और उसके बाद इसको ऐसे match करना शुरू कर देंगे ऐसे हमारी complete D बन जाएगी ठीक है A, B, C और D next E E में हमारा first stroke यहां तक और उसके बाद जो हमारा 12 mm का box था last तक और उसके बाद यहां पे थोड़ा सा पीछे line के touch नहीं करना line को और उसके बाद center में center तक total 12 था means 6 तक और यहां पे 9 यहां पे 12 total 12 फिर 9 mm फिर 5 mm, 6 mm sorry 12 का जो half था 6 mm तो हमने A से E तक लिख लिया, अभी हम इसके stroke देखेंगे, A में first stroke कौन सा था, यह वाला, first stroke यह वाला क्या था, first stroke, एक नंबर और यह हमारा कौन सा था, दो नंबर और यह हमारा कौन सा था, तीन नंबर, ठीक है, B में यह वाला first, यह वाला second, यह वाला third, और जो कर्व थी, वो था आपका 4, उसके बाद 5, इसके बाद 6, इसको आप थोड़ा सा change भी कर सकते हो, आपके लिए जरूरी नहीं होगा, कि आप 1, 2, 3, और 4 मार्क करो, आप ऐसे कर सकते हो, 1, 2, 3, 4, 5, और last में 6, इसको change कर सकते हो, C में यह हमारी कर्व थी first, यह हमारा second, और यह हमारा third, D में यह हमारा था first, और जो आप 12 का half आये थे जहां तक, यह हमारा था second, और जो हमारी कर्व थी वो थी, third, E में यह हमारा था first stroke, यह हमारा था second stroke, यह हमारा था third stroke, और जो बीच में था वो था हमारा fourth stroke, ठीक है, A, B, C, D, E, इसके बाद आएंगे F के उपर, सबसे पहले first stroke, सीधी लाइन, और इसको आप end तक मैच कर दोगे, means 12 mm पूरा, और center में half, 6 तक, यह हमारे होगी, F, next G, G में सबसे पहले आप C बना लोगे, जैसे आपने C बनाई थी, ऐसे center लगा होगे आप पहले, 12 का half 6 तक, यहाँ पे भी 12 का half 6, और यहाँ पे center, और अभी यहाँ से जो इसका center होगा, पूरे box का, rectangle का, वहाँ पर ऐसे, आप 7 बना दोगे, यह आपकी बन जाएगी, G, G के बाद, edge, first, second, और अभी center से थोड़ा सा नीचे लाइन लगाने है, बिल्कुल center पे नहीं लगेगी, थोड़ा सा नीचे लगेगी लाइन, edge, edge के बाद, I, I, बिल्कुल एक straight line होगे, ठीक है, आई, तो इसके stroke देखिए, F में, जो हमारा first stroke था, first, उसका second, next, third, G में, यह हमारा first stroke था, यह हमारा second था, और यह stroke हमारा third था, और इसको हम पूरा complete मानेंगे, एक stroke, four, edge में, यह हमारा first stroke, यह हमारा next, यह हमारा third stroke, ठीक है, I में A की stroke था, बिल्कुल सीधा, first stroke, I के बाद J, तो J को कैसे लिखो गया आप, J में थोड़ा सा change होगा, जो आपके A to Z letters हैं, उसमें J, M and W, इनकी ratio अगर आपको paper में 7 ratio 4 given होगी, तो आप J को लिखोगे 7 ratio 3 में, ठीक है, J को किसमें लिखोगे, 7 ratio 3 में, और जो M और W होगा, उसको आप लिखोगे 7 ratio 5 में, अभी आप देखिए, 7 ratio 3 का मीनिंग क्या हुआ, 35 हाइट थी, 35 over W, 7 ratio 3, जब आप यहां से W की value निकालोगे, तो वो आपके पास कितनी आएगी, 35 into 3 over 7, 35 into 3 over 7, ठीक है, 53 का 15, तो यहां पर जो height निकले, width थी हमारी 20 थी, यहां से यहां तक 20, यहां से यहां सक 20, और यहां हम 10 पर लगा रहे थे, half, कुछ case में मैंने 6 बोल दिया होगा, लेकिन अगर यह हमारा total 20 है, तो half यहां पर इसका 10 होगा, लेकिन यहां पर 7 ratio 3 होगा, तो उसमें हमारी जो width था आगी, वो कितनी हैगी, 15, तो यह के case में आप क्या करोगे, मेरा box था यहां से, यहां तक 20 mm का, यहां से मैंने एक unit छोड़ देनी हैं पहले, तो means यहां से यहां तक कितना हो गया, 15, तो एक unit छोड़ कर फिर मैं line लगाऊंगा नीचे की तरफ, नीचे से कितना छोड़ूँगा उपर, 2 units, और उसके बाद, सीधी line लगाने के बाद, यहां से, एक semi circle बनेगा, ठीक है, और उसके बाद, इसको ऐसे line के साथ match करेंगे, और इसका center निकाल लेंगे, center निकालने के वाद, center को, जो box का corner है नीचे, उसके साथ match करना है, ऐसे, ठीक है, जहां पर आपका यह point कर जाएगा, वहां तक आपकी J बनेंगी, means, यहां से, आपकी J, यहां तक रहेगी, ऐसे बनानी आपने J, आपका जो J का portion होगा, उपर तक नहीं जाएगा, सिर्फ यहां तक रहेगा, इसको कैसे निकाला था, एक बरदवारस देखिए, यहां पर एक सीधी line लगाई, और यहां से एक complete semi circle बनाया, और इसका center निकाला center को इस corner के साथ match किया, और जहां पर इस line ने cut किया है, वहां तक हमारी J जाएगी, यहां से यहां तक, ठीक है, J, J के बाद K, K में सीधी line, ठीक है, और उसके बाद one third के उपर, जैसे A में one third निकला था, 35 का one third अप्रॉक्स 12 था, one third के उपर एक point लगेगा, और उसके बाद इस corner के साथ match करना है इसको, अभी आप इस corner को, इस corner के साथ match करोगे, ऐसे, तो यहां से line को आपने ऐसे darker, ऐसे आपकी बनेंगी K, K के बाद next L, L में आपकी ऐसे cd line, और उसके बाद ऐसे second, L के बाद M, M को हम बाद में करेंगे, क्योंकि उसमें जो ratio थी वो है, 7 ratio 5, M के बाद आप N के उपर आईए, N में, first line, second line, और इसको center में से match करना है, M, N, ठीक है, N के बाद O, O में, जैसे आपने c में बनाया था, पहले center निकाल लिया, 20 था, 20 का half 10, 10, ऐसे एक तरफ, से आपने, दूसरी तरफ, S के आपकी बन जाएगी, O, O के बाद P, P में first line, ठीक है, और उसके बाद 20 का half 10, ऐसे आप 10 तक जाओगे, यह आपकी line center में लगाई है, 35 के center में, और उसके बाद इसको, इसे semi circle के साथ, आप match कर दोगे, P, P के बाद next Q, Q में जैसे O बनाई थी, पहले O बना लीजिए, O, O के बाद जो आपका corner होगा, यहाँ पे box का, जितनी line box के बाहर होगी, उतने ही line box के अंदर होनी चाहिए, ऐसे आपकी बनेंगी Q, उसके बाद R, R में जैसे P मनाई है, सबसे पहले P मना लीजिए, P में कहते हैं, ऐसे center तक 20, half 10, नीचे 20, half 10, और उसके बाद ऐसे एक आपकी R के लगएगी, जैसे P मनाई थी, अभी K, जैसे K में किया था, इस corner को, इस corner के साथ आप match करोगे, और जो आपकी लाइन यहां से यहां तक आएगी, उसको आप dark कर दोगे, ऐसे आपकी R बन जाएगी, R के बाद next S, S में सबसे पहले आप 20 का half कर लो, center, ठीक है, और उसके बाद आपने यहां तक कितना नहीं है, दो units, तो सबसे पहले ऐसे semicircle बनेगा उपर, ठीक है, फिर semicircle बनेगा, नीचे की तरफ, यहां तक, सबसे पहले उपर semicircle, यहां से, यहां तक इस line को मैंने touch नहीं किया, box को touch नहीं करना चाहिए, वो box से थोड़ा सा पीछे रहेगा, और इस तरफ वो touch करेगा box को, ठीक है, यहां से, यहां तक की height कितनी होगी, वन यूनिट, वन यूनिट कितनी थी हमारी 5 mm, ठीक है, अभी हाप इस के stroke देखिए, यह मैं कैसे था, एक unit छोड़ के start किया, फंस्ट स्ट्रोग, और यह हमारा second stroke, क में first, यह हमारा second, यह हमारा third stroke, L में first, यह second, N में first, second, यह हमारा third, O में 1st, 2nd, P में 1st stroke, 2nd, 3rd, और इसको 4th, Q में 1st, 2nd, और इसको 3rd, R में 1st, 2nd, 3rd, और इसको 4th, S में जो हमारी छोटी कर्व थी 1st, जो हमारी वड़ी कर्व थी 2nd, और इसको 3rd, और इसको 4th, ठीक है, S के बाद अभी हमारे आएंगे T के उपर, T में पूरा complete 20, और नीचे की तरफ सेंटर से, बिल्कुल सीवी लाएंग, S, T, U में नीचे से आपने एक जोनों छोड़ देनी हैं, एक से थोड़ा सा ज्यादा छोड़ देना हैं, और नीचे, सेमी सिर्कल, ऐसे आपकी बनेगे, U, V में जो आपका 20 था, उसका पहले आप हाफ निकाल लो, और उपर वाले कॉर्णर और इस कॉर्णर को सेंटर के साथ मैच कर दो, V, next W को बाद में देखेंगे, क्योंकि उसकी रिश्यो कितनी थी, 7 रिश्यो, 5, उसके बाद X, X क्रॉस बनाना है, इस कॉर्णर को इस कॉर्णर के साथ, और उपर वाले कॉर्णर को इस कॉर्णर के साथ, ऐसे हमकी बनेगी, next X, और अभी Y में आप क्या करोगे, जो Y का सेंटर होगा, वो सेंटर से थोड़ा सा नीचे आएगा, एक यूनट तक नीचे हैगा, means नीचे से दो यूनट शोड़ देने हैं आपने, तो यहां से यहां तक, next, सीधी लाइन नीचे, ठीक है, आपका जो सेंटर होगा, सेंटर से थोड़ा सा नीचे है, नीचे से दो यूनट शोड़ देना आप रफली, next, जड़, सीधी लाइन जो 20 था हमारा, नीचे की तरफ 20 और इसको आप ऐसे मैच कर दोगे, Z, अभी आप इसके stroke देखिए, T में ये था हमारा first stroke, नीचे की तरफ second, U में first stroke, second stroke, ये था हमारा third stroke, V में first, second, X में ये वाली सीधी line 1, और ये वाली line 2, Y में first, second, और नीचे वाली सीधी line 3rd stroke, Z में first, second, और नीचे की तरफ जो हमारी inclined line थी वो third stroke, अभी आप देखिए M और W, अभी M और W की case में हमने देखा था ratio कितनी होगी, 7 ratio 5, M और W की case में ratio कितनी है, 7 ratio 5, तो आपकी height कितनी है, 35, वेर्था आपको निकालनी होगी अभी, तो इन दोनों का आप किसकी equal कर दोगे, 7 over 5 के, तो यहाँ से W की value क्या आएगी, 35 into 5 over 7, इसकी cutting की 7, 5 का 35, 55 दा 25, तो यहाँ पी आपकी weight कितनी हाईगी, M और W की 25, तो जो M बनाया मैंने, उस box की height यहाँ से यहाँ तक 35 है, लेकिन जो उसकी weight थे यहाँ से, यहाँ तक होगी, वो होगी 25, तो M में first stroke, यह हमारा next, second stroke, और अभी आप इसका half कर लो यहाँ पे, यह हमारा third stroke, यह हमारा fourth stroke, ऐसे आपका complete M बनेगा, W में कैसे बनेगा, यहाँ से, यहाँ तक, कितना हमारा, 25, इसका पहले center निकाल लो, और center निकालने के बाद, यहाँ तक नीचे center आई जाएगा, इन दोनों points का center निकाल लो, ऐसे, ठीक है, तो सबसे पहले, इस corner को, इसके साथ match किया, means, first to be complete, next, ऐसे हमारी second V complete, ऐसे हमारा complete W बनेगा, तो यही थे हमारे technical letters, single stroke, vertical, uppercase letters, इन सभी में strokes लिखें, तो आपने stroke के हिसाब से बनाना है, M में कैसे stroke थे, 1, 2, 3, 4, W की case में first, second, third और fourth, जब आप stroke को mentions करोगे, stroke बनाओगे, तो आप stroke में left से right जा सकते हो, उपर से नीचे आ सकते हो, यह right method, आप कभी भी right से left नहीं जा सकते, और नीचे से उपर नहीं जा सकते, यह गलत method है, तो आप जब भी letters लिखोगे, technical letters, तो try करना, left से right जाने के लिए, उपर से नीचे, कभी भी right से left नहीं जाना, और नीचे से उपर नहीं जाना, तो यह थे हमारे single stroke, uppercase, vertical letters, यह हमारा next lecture होगा, उसे में हम numerals देखेंगे, how to write numerals, 0 to 9, और जो हमारे lower case letters होगे, small ABC होगी, उसको next lecture में complete करेंगे, okay students, thank you so much.